दोस्तो आज हम बात करेंगे ICC यानि International Cricket Council के बारे में यह कैसे बना और इसने क्रिकेट में क्या क्या काम किये और क्या रोल निभाया 30 नॉब्र 1907 को South African Cricket Associations के प्रेजिडेंट A.B. Belly ने MCC के Secretary F.E. Lacey को एक लेटर लिखा उसमें Belly ने ICB यानि Imperial Cricket Board को Establish करने का सजेशन दिया जो कि England, Australia और South Africa के बीच खेले जाने वाले Test Matches के Rules and Regulations को कंट्रोल करेगा Belly चाहते थे कि South Africa में एक Price Series खेली जाए जिसमें ये तीन देश पार्टिसिपेट करेंगे लेकिन Australia ने इस offer को मना कर दिया लेगिन Belly ने हर नहीं मानी और लगातार बात करने के बाद आखिरकार वे सफल रहे उसके बाद 15 जून 1909 को Australia, England और South Africa के बीच Representatives ने मिलकर ICC यानि Imperial Cricket Conference की सापना की और तीनों ने एक बैठक में क्रिकेट के कुछ नियमों पर बाचित की जिसके बाद पहली बार 1912 में England में एक Cry Series खेलने का फैसला लिया गया 1926 में New Zealand, West Indies और इंडिया को ICC की Full Membership के लिए चुना गया जिससे Test Matches खेलने वाले देशों की संक्या बढ़ गई थी 1947 में Pakistan के बनने के बाद 1952 में Pakistan को भी Full Membership दे दी गई जिससे पाकिस्तान साथवा टेस्ट खेलने वाला देश बन गया था लेकिन 1961 में साउथ इफरीका के Commonwealth खो देने के कारण उसने ICC मेंबर्शिप भी खो दी थी उसके बाद 1964 में ICC नन टेस्ट प्लेंग नेशन्स को भी एड़ करने का फैसला लिया अगले ही साल इंपेरिल क्रिकेट कॉनफरेंस ने अपना नाम बदल कर इंटरनेशनल क्रिकेट कॉनफरेंस रख दिया और अमेरिका, सिलान और फिजी को असोसियेट्स मेंबर जो की एक नई सदिस्टा थी ICC में उसके रूप में उन्हें एड़ किया गया 1968 में डैन्मार्क, बर्मूडा, नीदरलेंड और इस्ट अफरीका को भी असोसियेट्स मेंबर के रूप में एड़ किया गया लेकिन साउथ अफरीका ने अभी भी मेंबर के रूप में एड़ होने के लिए अप्लाई नहीं किया था फिर 1973 की मीटिंग में वर्ल कप और्गनाइज करने का डिसिजन लिया गया जो की 1975 में खेला जाना था जिसमें सिक्स टेस्ट प्लेंग नेशन्स और इस्ट अफरीका और शिलंका को भी इंविटेशन दिया गया और फिर 1975 में पहला इंटरनेशनल क्रिकेट वर्ल कप खेला गया उसके बाद आइसीसी ने कई देशों को असोसियेट्स मेंबर और फुल मेंबर्स के रूप में एड किया और कई रूल्स में बदलाग किये और कई रूल्स एड भी किये 1991 में इंग्लेंड से दूर मेलबर में हुई एक मीटिंग में साउथ अफ्रीका को फिर से फुल मेंबर्शिप दी गई और उसे आइसीसी में एड किया गया 1993 में इसीसी द्वारा एक पोजिशन क्रियेट की गई जिसे चीफ एकजेकुटिफ ओफ आइसीसी नाम दिया गया और इस पत पर सबसे पहले बैठने वाले वैक्ति थे ऑस्टेलिया के डेविड रिचर्ड और इस पत पर सबसे पहले बैठने वाले गैर बिटिश वैक्ति से बार्बडोस के सर क्लाइड वॉलकॉट इसके बाद ICC ने थर्ड अम्पायर जैसे रूल्स की शुरुवात की और रॉन आउट्स और स्टम्स को बताने के लिए वीडियो प्लेबेक के जरिए थर्ड अम्पायर का यूज किया जो कि हरी और लाल भत्ती से आउट या नोट दिया जाता था उसके अगले ही साल कैचिस चेक करने के लिए कैमरास का यूज भी होने लगा और 1997 में डॉक वर्थ लूइस मेंथर्ट की शुरुवात की गई ICC आज तक वर्ल्ड क्रिकेट को कंट्रोल करता आ रहा है आज के समय में इसका हैटकौर्टर दुबई UAE में है जिसके अंडर 108 नेशनल असोसियेशन है जिसमें 12 फुल मेंबर्स और 96 असोसियेट मेंबर्स है प्रिजेंट में ICC के चेर्मेन ग्रेग बासले है और 2024 तक इस रहेंगे आज आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि ICC कैसे बना और यह कैसे काम करता है आगर आपको वीडियो अच्छे लेगी तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू